हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का ऑनलाइन क्लासेस में स्वागत है। आज हम आपको कक्षा ग्यारहवीं बही खाते और लेखाकर्म, bookkeeping और Accountancy का एक चैप्टर नंबर फर्स्ट का एक महत्वपूर्ण क्वेश्चंस देख रहे हैं। क्वेश्चन है आपका बही खाते और लेखाकर्म में अंतर। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे कि आप सभी में सभी ने आगे के वीडियो में यह जान लिया होगा कि बही खाता और लेखाकर्म किसे कहते हैं। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप सभी को इसको अपनी फेयर कॉपी में भी लिखना है। तो देखिए, यहाँ पर आपको क्वेश्चंस दिया हुआ है कि difference between book keeping and accountancy, है ना, बही खाते और लेखा कर्म में अंतर। तो देखिए, आप सभी जानते हैं कि बही खाता और लेखा कर्म क्या होता है। तो आज हम इसके बारे में क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे कि बही खाता और लेखा कर्म में किन बिंदुओं के आधार पर अंतर स्पष्ट किया जा सकता है। इसी के क्रम में हम आगे बढ़ते हैं तो हमें सबसे पहले दिया हुआ है कि बही खाता का आशय दिया हुआ है। तो बही खाते का आशय जो दिया हुआ है ये है बही खाते का आशय व्यापारिक लेन देनों को नियम अनुसार नियत पुस्तकों में लिखना, है ना। जैसे book keeping is a concern with the proper and systematic maintenance of the books of accounting. It includes identification, accounting, transactions, NTL records, preparation of ledger accounting and trial balance. तो देखिए क्या होता है कि जो <clears throat> हमारा बही खाता होता है, बहु बही खाते का काम बहुत ज़्यादा होता है। बही खाते में हम जो भी बिजनेस ट्रांजैक्शन होते हैं उनको हमको मेजरिंग करना पड़ता है, उनका आइडेंटिफिकेशन करना पड़ता है। आइडेंटिफिकेशन यानी उनको पहचानना पड़ता है, मेजरिंग यानी उनका मापन करना पड़ता है कि मुद्रा में उसकी क्या कीमत है, है ना। और उनका एक रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ता है। उसको सारे सौदों को सबसे पहले हमको जनरल की पुस्तकों में लिखना पड़ता है और उस जनरल की पुस्तकों की जांच करने के लिए हमको क्या बनाना पड़ता है, लेज़र बनाना पड़ता है। क्लियर? तो हम कह सकते हैं कि बही खाता जो होता है, जो bookkeeping होती है, उसका जो क्षेत्र होता है, उसका जो एरिया होता है वो बहुत ही लार्ज और बिग होता है, है ना। जबकि हम जब लेखांकन की बात करते हैं तो देखिए लेखांकन में दिया हुआ है accounting is the concern with summarization of the classification transaction in the form of final accounts, analysis in the inter enterprising them and leisurely communications the result of the concerned person. देखिए यहाँ पर क्या होता है लेखांकन में, लेखांकन में आप सीधा सा मतलब ये समझ सकते हैं कि जहाँ बही खाते का काम ख़त्म होता है वहीं लेखांकन का काम शुरू होता है। बही खाता एक प्राइमरी अवस्था है बिजनेस ट्रांजैक्शन को लिखने की, और जो लेखांकन है उसकी दूसरी अवस्था है। तो लेखांकन में क्या-क्या होता है, तो देखिए लेखांकन में क्या होता है, जो भी आपने लेज़र बनाया है उसको समराइज़ किया जाता है, उसके बाद कंपनियों की बैलेंस शीट्स बनती है, बैलेंस शीट्स में ट्रेडिंग अकाउंट, व्यापार खाता, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, लाभ हानि खाता और बैलेंस शीट बनाई जाती है जो कि सीए या उससे अपर लेवल के अकाउंटेंट्स द्वारा बनाई जाती है और कंपनी अपना प्रॉफिट एंड लॉस गवर्नमेंट के सामने पेश करती है। तो ये अकाउंटिंग में आता है, यानी हम कह सकते हैं कि जो लेखांकन है वह उसका क्षेत्र क्या होता है, विस्तृत होता है, बड़ा होता है, क्योंकि उसमें बहुत सारे काम करने पड़ते हैं। तो यहाँ पर हम एक इसके दो पॉइंट हमने क्लियर कर लिए कि जो bookkeeping है यानी जो बही खाता है उसका जो क्षेत्र होता है वो क्या होता है, सीमित होता है, और जबकि लेखांकन का जो क्षेत्र होता है वो तुलनात्मक रूप में, यानी यदि हम उसका कंपैरिजन करें किसका, बही खाते का, तो लेखांकन का जो होता है क्षेत्र होता है वो क्या होता है, विस्तृत होता है, बड़ा होता है। और देखिए यहाँ पर एक और बिल्कुल समझने वाली बात है, बिल्कुल सरल बात है कि जो बही खाते का कार्य है वो लेखांकन पर निर्भर नहीं है, यानी कि जो bookkeeping है वो अकाउंटिंग पर डिपेंड नहीं करती है। अकाउंटिंग जो होता है वो हमारा क्या होता है, वो हमारी सेकेंडरी स्टेज होती है। क्या होती है, सेकेंडरी स्टेज। बट यदि हम अकाउंटिंग की बात करें तो it is a primary stage, ये हमारी क्या होती है, प्राइमरी स्टेज होती है। तो it is not dependent on accounting, इसलिए हम कह सकते हैं कि जो बही खाता है वह लेखांकन पर निर्भर नहीं है, जबकि जो लेखांकन का कार्य है वह बही खाते पर निर्भर करता है। यानी ये जो हमारी सेकेंडरी स्टेप आती है it is totally depend on book keeping, क्योंकि यदि हम bookkeeping यानी यदि हम अपने खातों को व्यवस्थित रूप से नहीं रखेंगे तो हम क्या कर सकते हैं, उसका मेजरिंग नहीं कर पाएंगे। इसलिए हमको किस पर डिपेंड रहना पड़ेगा, तो हमको bookkeeping पर डिपेंड रहना पड़ेगा। ठीक है, चलिए हम इसके अगले वाले चैप्टर और अगले वाले पॉइंट पे हम चलते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक बिल्कुल सिंपल सी बात है जो आज आपने देखा होगा कि जो बही खाते का कार्य है, बही खाते का कार्य है एक साधारण योग्यता वाला भी व्यक्ति कर सकता है, यानी जिसको अभी बही खाते का थोड़ा नॉलेज है, उसको परचेज सेल्स book का नॉलेज है, वो उसको आसानी से मेंटेन कर सकता है। तो ये हम कह सकते हैं कि जैसे इंग्लिश में दिया हुआ है आपको, it is not a required to higher level knowledge. तो देखिए इसको बही खाते को जो बनाने के लिए इतना आपको ज़्यादा हायर लेवल की नॉलेज की ज़रूरत नहीं है। कम नॉलेज वाला व्यक्ति जिसको अकाउंटिंग का नॉलेज है, जिसका बैकग्राउंड कॉमर्स बैकग्राउंड है या टेली का नॉलेज है, वो आसानी से वो व्यक्ति इसको मेंटेन कर सकता है। किसको? हमारा bookkeeping को। पर यदि हम यहीं पर आ, लेखांकन की बात करें तो जो लेखांकन का कार्य है, तो देखिए लेखांकन में आपने देखा कि बहुत से काम करना पड़ते हैं, जैसे फाइनल अकाउंट हुआ है ना, उसके बाद बैलेंस शीट्स वगैरह हुई। तो लेखांकन के कार्य के लिए क्या होती है, विशेष योग्यता वाले व्यक्ति की आवश्यकता होती है। विशेष योग्यता वाला व्यक्ति कौन? तो देखिए विशेष योग्यता वाला व्यक्ति होता है जो कि चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, सीए हो, है ना, उसको आ, ही इस कार्य को करना पड़ता है। तो it is required to higher level of knowledge than that the book of keeping. तो यहाँ पर हमने समझा कि जो bookkeeping का कार्य है उसके लिए क्या होता है कि जो नॉलेज है वो आपको ज़्यादा चाहिए रहता है, जबकि जो अकाउंटिंग होता है, है ना, जो bookkeeping होता है उसके लिए कम चाहिए और जो अकाउंटिंग होता है उसके लिए ज़्यादा नॉलेज वाले व्यक्ति की आवश्यकता होती है। आगे के पॉइंट पे हम चलते हैं। तो देखिए यहाँ पर लिखा है बही खाता रखना एक कला है, book keeping is a arts. ठीक है, आर्ट्स यानी कला, कला यानी किसी भी कार्य को करने का श्रेष्ठतम तरीका। What is the finalist जो solution of the book keeping क्या होता है, उसको आप किस तरह से मेंटेन कर सकते हो, उसको किस तरह से रख सकते हो। uh, जब अकाउंटिंग मेंटेन करता है तो अपने अलग-अलग खातों को अलग-अलग प्रकार से रखता है, लिखने की कला सुंदर, uh, अपना सीरियल वाइज, डेट वाइज, है ना। तो हम कह सकते हैं कि बही खाता क्या है, एक कला है, सिस्टमेटिक रखने की कला है, है ना। जबकि यदि हम देखें तो जो लेखांकन होता है वो एक विज्ञान है। लेखांकन यानी Accountancy is the science. तो भैया साइंस क्यों कह रहे हैं Accountancy को हम? तो देखिए साइंस इसलिए कह रहे हैं कि मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताया था कि मान लीजिए आपको आपकी प्रयोगशाला में कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनाना है या सी ओ टू बनाना है या किसी अन्य आविष्कार को करना है, तो हमने देखा है कि साइंस में जिस तरह से दो पदार्थों को मिलाकर किसी नए पदार्थ का निर्माण किया जाता है और साइंस के अपने कुछ सिद्धांत होते हैं जो कि यूनिवर्सल होते हैं, उसी तरह से हम ये कह सकते हैं जो लेखांकन है, है ना, वह उसके भी अपने सिद्धांत हैं जो कि यूनिवर्सल हैं, जो कि हर जगह पर आ, मान्य है, जिसको हर व्यक्ति को मानना पड़ता है। तो हम इसलिए हम कह सकते हैं कि जो लेखांकन है वह एक विज्ञान है, है ना। इसको हम एक विज्ञान की श्रेणी में भी हमने इसको रख सकते हैं। तो हम कह सकते हैं कि भैया जो बही खाता है वो लेखांकन यानी बही खाता जो है आपका कला और विज्ञान दोनों हैं। इसको हम बोथ में एक्सेप्ट करेंगे कि बही खाता क्या है, कला भी है और एक विज्ञान भी है। तो एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आपका यहाँ पर बनता है कि बही खाता कला है या विज्ञान, समझाइए। तो देखिए आप अपनी जो नोटबुक है इसमें इसको आप अलग से सेपरेट क्वेश्चन बना के भी लिख सकते हैं कि बही खाता क्या कला है, क्या बही खाता विज्ञान है, क्या बही खाता कला या विज्ञान दोनों हैं। तो बिल्कुल इसका आंसर क्या होगा कि बही खाता जो है कला और विज्ञान दोनों हैं। ठीक है, आ गया होगा आपको समझ में। चलिए अब हम एक आगे बढ़ते हैं इसमें कि शुद्धता की जांच, है ना, बही खाते में शुद्धता की जांच। और आपके यदि इंग्लिश में हम चलते हैं तो इसमें हम देखते हैं <clears throat> अकाउंटिंग परेड, है ना। तो देखिए it's the it's works of book keeping regularly go so is goes on constantly. तो देखिए क्या है कि यहाँ पर आपको ये बताया गया है कि जो हमारा बही खाते का कार्य है वो एक रेगुलर कार्य है और जिसको आपको हमेशा कंटिन्यूस करते रहना पड़ेगा, वरना हर दिन के बिजनेस में सौदे ज़्यादा हो जाएंगे, उनकी संख्या ज़्यादा हो जाएगी और आपका एक वर्किंग लोड ज़्यादा हो जाएगा। जबकि कहना यानी कह सकते हैं कि जो अकाउंटिंग है वह आपको डेली मेंटेन करना है, पर इसके एवज में यदि हम अकाउंटिंग की बात करते हैं bookkeeping के एवज में, तो जो अकाउंटिंग का कार्य है it is normally the work of the accounting start after the completion of the one year ends of the same of the time. देखिए यहाँ पर आप अपने हिसाब से uh, तीन महीने में, छः महीने में या एक साल के अंदर आप इसके आगे का जो वर्क है, फाइनल अकाउंट्स जो होता है आपका, ट्रेडिंग अकाउंट जो होता है, बैलेंस शीट्स जो होती है, उसका कार्य कर सकते हैं, है ना। यहाँ पर है बही खाते की शुद्धता की जांच नहीं की जाती है, जबकि लेखांकन में तलपट बनाकर शुद्धता की जांच की जाती है। देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, देखिए यहाँ समझिएगा इंग्लिश मीडियम वाले भी कि जो अकाउंट bookkeeping है, देखिए bookkeeping में जो बिजनेस ट्रांजैक्शन होते हैं तो हम सबसे पहले उसको कहाँ में लिखेंगे? जनरल में लिखेंगे। कहाँ कहाँ लिखेंगे? जनरल में। जनरल जो होती है प्राइमरी रिकॉर्ड्स की book होती है जहाँ पर हम बिजनेस ट्रांजैक्शंस को लिखते हैं। और जनरल की जांच करने के लिए हम क्या बनाते हैं? लेज़र बनाते हैं। क्या बनाते हैं हम? लेज़र बनाते हैं। और ये दोनों कार्य काय में आते हैं? ये दोनों कार्य जो आते हैं ये आपके bookkeeping में आते हैं, है ना। जबकि इससे आगे के यदि हम कार्य पर जाते हैं तो जो आपका आपने लेज़र बनाया है उस लेज़र की यदि आपको चेक करना है, उस लेज़र को चेक करना है तो उस लेज़र को चेक करने के लिए आप क्या करेंगे? उस लेज़र को चेक करने के लिए आप उसका ट्रायल बैलेंस बनाएंगे। ट्रायल बैलेंस यानी तलपट। तलपट बनाया जाता है किसकी जांच करने के लिए? लेज़र की जांच करने के लिए। और जनरल की जांच करने के लिए क्या बनाया जाता है? लेज़र बनाया जाता है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो <clears throat> बही खाते का कार्य है वो प्रतिदिन का कार्य है, उसकी शुद्धता की जांच भी हमको डेली करना पड़ती है, है ना। जबकि लेखांकन में जो जांच है वो ट्रायल बैलेंस बनाकर की जाती है, ट्रायल बैलेंस से फाइनल अकाउंट बनाए जाते हैं, ठीक है। तो आगे हम देखते हैं कि यह एक निम्न स्तरीय कार्य है और यह एक उच्च स्तरीय कार्य है। तो निम्न स्तरीय का मतलब क्या होता है? ये प्राइमरी लेवल का कार्य है। प्राइमरी लेवल का कार्य होता है, यानी इसकी जो हम स्टेप मान सकते हैं, क्या मान सकते हैं? It is a primary stage, है ना। यह एक निम्न स्तर का कार्य है, यानी कहने का मतलब है कि बिल्कुल जो शुरुआत में हमको कार्य करना पड़ते हैं अकाउंटिंग में, जितने भी सौदे होते हैं उसको जनरल में जो लिखना होता है वो प्राइमरी स्टेज के अंतर्गत आता है। जबकि accounting is a secondary stage, accounting start where book keeping end. तो देखिए यहाँ यही कहा जा सकता है कि जहाँ पर बही खाते का कार्य, bookkeeping का कार्य खत्म हो जाता है, वहाँ पर अकाउंटिंग का जन्म होता है, अकाउंटिंग की शुरुआत होती है, है ना। तो आगे के पॉइंट में हम जाते हैं, यहाँ पर आगे बढ़ते हैं हम कि एक और चीज़ है कि भैया रेगुलरिटी, बही खाता जो है प्रतिदिन लेखन होता है बही खाते का, जबकि लेखांकन एक निश्चित अवधि के बारे में किया जाता है। यहाँ पर मैंने आपको बता ही दिया। और यहाँ पर हम चलते हैं तो एक और है कि <clears throat> लाइबिलिटी पॉइंट को समझते हैं इसके। लाइबिलिटी का मतलब होता है दायित्व। A book keeper is responsible for the work of accounting. यहाँ पर मैं आपको आगे पहले ही बता चुका था कि जो bookkeeping है वो अकाउंटिंग पर डिपेंड नहीं है, बट जो Accountancy है it is responsible work to related to book keeping. वो टोटल काम किस पे डिपेंड करता है? book कीपिंग पर करता है, है ना। आगे हम पढ़ते हैं state of the staff, book keeping work is done by junior staff. अभी हाल हमने बताया है कि ये जो एक आ, कम पढ़ा लिखा व्यक्ति भी कर सकता है। और accounting work is done by senior staff, यानी अकाउंटिंग का वर्क कौन करेगा, सीए लेवल का व्यक्ति जो होता है, चार्टर्ड अकाउंटेंट, कंपनी सेक्रेटरी, जो भी इनकी फाइनेंशियल फर्म्स होती है, और ये जो रिकॉर्ड बनाते हैं इसको गवर्नमेंट के सामने पेश किया जाता है और गवर्नमेंट इसी के आधार पर उनका जो टैक्स होता है, इनकम टैक्स जो होता है, उनका जो कंजप्शन होता है, प्रॉफिट एंड लॉस होता है, वो शो होता है और वो अपना टैक्स पे करते हैं, है ना। आगे हम इसमें एक और चीज़ देखते हैं कि सुपरविज़न एंड चेकिंग। अभी हम हमने आपको देखा था the book keeping is a does not supervision and check the work is accounting. तो यहाँ पर जो प्रतिदिन इसकी शुद्धता की जांच नहीं कर सकते हैं, पर जो अकाउंटिंग होता है उसका सुपरविज़न और चेकिंग क्या होता है, वर्क ऑफ बुक कीपर, वो कौन करता है, आपका जो बुक कीपर जो होता है उसको जो मेंटेन करता है सी ए सी एस, वो जो लेज़र की जांच के लिए लेज़र की जांच करते हैं, ट्रायल बैलेंस बनाते हैं, ट्रायल बैलेंस के बाद फाइनल अकाउंट बनाते हैं, ठीक है। तो लास्ट पॉइंट है इसका result, it is it does not show the net result of the financial year of the position of business. तो देखिए यहाँ जो बही खाता है, बही खाते को बिल्कुल आप ये नहीं कह सकते हैं कि ये बिल्कुल बिजनेस का सार हो गया, यहाँ पर आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई, नहीं, है ना। जबकि जो अकाउंटिंग होता है, accounting show the net result of the business, पर जो लेखांकन होता है जिसका क्षेत्र विस्तृत होता है, यह हमको क्या बताता है कि भैया उस बिजनेस में साल भर की अवधि में, एक साल की अवधि में, छः साल की अवधि में आपको कितना लाभ हो रहा है या कितनी हानि हो रही है, ये कौन शो करता है हमको, ये हमको शो करता है अकाउंटिंग। तो देखिए यहाँ पर हमने इन दोनों के अंतर के आधार के बारे में पढ़ा, आशय जो इनका मीनिंग्स है, जो ऑब्जेक्टिव्स है, जो स्टेज है, है ना, जो डिपेंडेंसी है, ये हमने इन चीज़ों के बारे में पढ़ा। और इसमें हमने एक, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में किया कि जो accounting is a art and account is a science. तो book keeping is a accounting, book keeping and accounting is a arts and science, ये चीज़ भी हमने क्लियर करी। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये क्वेश्चंस पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा। और देखिए ये क्वेश्चंस एक तरह से बोल सकते हैं कि इम्पोर्टेंट है, दोनों में difference है, आपको समझना पड़ेगा बही खाता क्या है, बही खाते की क्या लिमिट्स है, बही खाते में क्या होता है। तो देखिए सिंपल सा है कि बही खाते में क्या होता है, दो चीज़ें मान के चलिए आप। सबसे पहले जनरल बनाई जाती है, जनरल से लेजर बनाई जाती है, पर जो लेखांकन होता है, जो अकाउंटिंग होता है, उसमें हम क्या बनाते हैं, उसमें हम लेज़र की जांच करने के लिए ट्रायल बैलेंस बनाते हैं और ट्रायल बैलेंस के आधार पर हमारे जो सीए होते हैं वो फाइनल अकाउंट का निर्माण करते हैं। तो यहाँ पर हमने इस इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को समझा और इसी के आधार पर हमने एक और क्वेश्चंस को समझा कि लेखांकन कला और विज्ञान दोनों हैं या कला है या विज्ञान है, तो हम इसका आंसर लिखेंगे कला और विज्ञान दोनों हैं। तो <clears throat> इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। यदि आपको इसमें कुछ चीज़ नहीं समझ में आई हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमको कमेंट्स कर सकते हैं और आगे आपकी जो भी समस्याएँ होंगी हम उसको सॉल्व करने का उसको सुलझाने का प्रयत्न करेंगे और आगे इस वीडियो को नेक्स्ट वीडियो में इसको वीडियो को हम कंटिन्यू करेंगे। Thank you very much. Thanks.